Hey guys, welcome back to our channel Shan auto. दोस्तों, classiclegends के को फाउंडर थरेजा के एक इंटरव्यू के दौरान येज़दी की रोड किंग और BSA Goldstar के बारे में कुछ न्यूज़ सामने निकल कर आई है। सो, दोस्तों, रोड किंग के बारे में हम कल के वीडियो में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। सो, आज के वीडियो में हम BSA Goldstar के बारे में बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को जो है बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, ये सभी इन्फॉर्मेशन हम आप ही के लिए कलेक्ट करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। classiclegends जावा और येज़दी के बाद अब BSA Goldstar को इंडियन मार्केट में इंट्रोड्यूस करने वाली है। दोस्तों, इस बाइक को जो है फर्स्ट टाइम यूके में एक शो के दौरान इंट्रोड्यूस किया गया था। उसके बाद अब रिसेंट एक इंटरव्यू के दौरान classiclegends के को फाउंडर से बीएसए के बारे में कुछ न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है, जिसमें सबसे पहले दोस्तों ये पता चला है कि BSA Goldstar में जो है एक 652 सीसी का single cylinder 4 valve liquid cooling system वाला dual overhead engine power generate करने वाली है, जो 45 bhp तक की पावर और 55 Nm तक का टॉर्क इजीली जनरेट करने में सक्षम होगी। इसके अलावा दोस्तों, बाइक को जो है डुअल क्रैडल फ्रेम पे बेस करके बनाया जा रहा है, जिसके लुक को रेट्रो मॉडर्न थीम पे ही बेस्ड रखा गया है, यानी कि रेट्रो लुकिंग एलिमेंट्स के साथ मॉडर्न फीचर्स जैसे all LED lighting setup, 2 pod वाली एक सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बोथ एंड पे सिंगल डिस्क ब्रेक और डुअल चैनल एबीएस भी इसमें इंक्लूडेड है। बाइक में सस्पेंशन का काम करने के लिए इसके फ्रंट की तरफ 41 mm के टेलीस्कोपिक फ्रंट फॉक, रियर में ट्विन रियर शॉक एब्जॉर्बर का भी यूज किया गया है। और दोस्तों, बाइक के कुछ लुकिंग डिटेल्स के बारे में बात की जाए तो ये रेट्रो थीम पे बेस्ड होने के कारण आपको बाइक में कुछ रेट्रो एलिमेंट्स मिलने वाली है, जैसे कि rounded headlight with integrated DRLs, round rear view mirror और इंडिकेटर्स, टीयर ड्रॉप शेप में एक फ्यूल टैंक जिसके बोथ साइड आपको मिरर फिनिश और बीएसए का लोगो दिया हुआ होगा। रेट्रो लुक को इन्हांस करने के लिए और बाइक को और भी ज़्यादा मस्कुलर बनाने के लिए गोल्ड स्टार को जो है एक wide handle bar, broad rear and front fender, spoke wheels, wide seat और एक चंकी टायर से डेकोरेट किया गया है। finally दोस्तों, बाइक के लॉन्च के बारे में बात करें तो को फाउंडर थरेजा के हिसाब से ये बाइक 2022 के लास्ट में लॉन्च होने वाली है, जिसे यूके, फिलीपींस और यूएस मार्केट में सेल की जाएगी। उसके बाद ही 2023 में इसे इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाने वाला है।